महिलाओं के लिए विज्ञान, स्वास्थ्य एवं पोषण। अब आप सुनेंगे हमारा विशेष कार्यक्रम। ये कार्यक्रम राष्ट्रीय विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी संचार परिषद, विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग, भारत सरकार द्वारा उत्प्रेरित एवं समर्थित है और इसे कुमाऊंवाणी सामुदायिक रेडियो द्वारा तैयार किया गया।
नमस्कार। उम्मीद करो हमारे तमाम दिद बहनियां एकदम स्वस्थ और खुशहाल होना और यही स्वस्थता और खुशहाली के साथ साथ वो हमारे महकता आँचल कार्यक्रम के लिए लगातार सुनने होना। मैं अपन दिद बहनियां के एक बात करना चाहूँ, बहुत समय बटिक सोचने छु कि कौन, लेकिन सही वक्त नहीं मिली। आफू यूँ तो हमारे महकता आँचल कार्यक्रम के लगातार सुनते रहा और ये मैं अपन भरपूर बातचीत ला करछा, लेकिन अब समय छ या कार्यक्रम में डॉक्टर या फिर डॉक्टरनी द्वारा बताई हुई बातों के अपन जीवन में अपनोने के कि खुशहाल और स्वस्थ जीवन कगे नहीं चाहिए। एक महिला ले एक काम ना करे, एक पुरुष ले एक काम ना करो, तो वीक लीजिए यह आवश्यक छ कि हम अपन जीवन में हर एक वो बात के अपनो जो हमारे जीवन के आसान और सरल बना सको। खैर, जैसे कि आपको मालूम छ हम अपन सफ़र में अघिल का निकल लो, यानी कि हम यह जानने का प्रयास करने हमारे शरीर को अंग कसके कार्य करो। ये सफ़र में हम अघिल का बढ़ते हुए छु और हम पहुँचो अपन पाचन तंत्र तक, यानी हमारे पाचन तंत्र क्या छ, कसके काम करो और इनमें को को अंग सहायक होने, इन सब बातों के हम जानने का प्रयास करने और अघिल कला करूँ। तो यही सफ़र में हम आज तक यह जानो कि हमारे पाचन तंत्र में आमाशय और आहार नाल कसके मदद करने। तो अब जरूरत है यह सफ़र में दुई कदम आज अघिल का बढ़ने, यानी कि आज हम जानूल अपन अग्नाशय बारे में और यह सफ़र में हम जानूल कि हमार अग्नाशय आखिर छ क्या, कसके काम करो, एक संरचना किस प्रकार रखें। अघिल का बढ़न बे पहले मैं एक बात जरूर कंचूल। दरअसल मगला मालूम नहीं ज्यादा कि अग्नाशय आखिर छ क्या, कसका काम करो, किलकि कभी ऐसी जरूरत महसूस नहीं है कि हमगे यो जानून हो अग्नाशय आखिर छ क्या। तो आज आपू लोगों के साथ साथ मैं जानूल कि आखिर यह अंग छ क्या, कसका काम करो। जगह जाना लीजिए हम चलो डॉक्टर के पास, लेकिन डॉक्टर के पास जाने बे पहले मगर लागो के लेने चली जो कुछ महिलाओं के पास उनके बाटे पूछी जो कि क्या उन्होंने अग्नाशय बारे में कुछ सुन रखा या फिर न सुन रखा। हो सको हमें दिद बहनिया के वो बात मालूम हो जो मगन हते, तो किला ने सबसे पहले पूछना अपन दिद बहनिया के आखिर अग्नाशय बारे में उनके क्या कुछ मालूम छ।
हमें दिरबेणिया के अनुसार अग्नाशय हमारे शरीर में अलग अलग प्रकार के पाचक रसों निर्माण करना और यही पाचक रस में हमारा भोजन लगातार पचते रहो। लेकिन ये एक बेहतर जानकारी लीजिए, यह जरूरी छ कि हमको एक बेहतर सलाह देने वाला मिलो। और अगर बात करी जो अपना शरीर है यानी अपन स्वास्थ्य है, एक बेहतर जानकारी हमको डॉक्टर है अलावा कोई नहीं दे सकन। तो किला ने डॉक्टर के पास जाबे पूछी जो कि आखिर हमार अग्नाशय छ के एक संरचना किस प्रकार की हुई और यह मानव शरीर जी कतु महत्वपूर्ण हो और किले। और इन सब बातों के जानना लीजिए मैं आपको लिए चलूँ डॉक्टर गोविंद पंगड़िया जी के पास।
अग्नाशय जो है हमारे शरीर में जो है पाचन तंत्र का ऐसा हिस्सा है जो एंजाइम बनाता है। एंजाइम होते हैं जो भोजन को पचाने वाले पदार्थ होते हैं, उनको एंजाइम कहते हैं। तो इसको पैंक्रियाज नाम से जो है हमारे उसमें जानते हैं ना।
जी।
तो जितने भी हम हमारे भोजन में प्रोटीन होती है, कार्बोहाइड्रेट होते हैं, फैट होते हैं, वसा जिनको कहते हैं, इन सबको पचाने के लिए ये जो पैंक्रियाटिक जूस जो है बनाती है और वो जो है फिर हमारे आंत में भोजन के साथ मिक्स होकर के उसको सुपाच्य बना के छोटी आंत को जो है फिर अवशोषित करने में इसमें मदद करती है। तो ये जो है एक इसमें एक ग्रंथि है जो पाचक रसों का निर्माण करती है।
जी सर, इसकी संरचना किस प्रकार की होती है? अगर हम सामान्यतः अगर किसी व्यक्ति को समझाएं इसकी संरचना के बारे में तो किस प्रकार समझा सकते हैं?
हाँ, मतलब एक ये ऐसे कह सकते हैं कि गुच्छे नुमा उसमें जैसे है अंगूर का गुच्छा जैसा समझिए कि बीच में पेट के उसके नीचे पास में ही रखा हुआ है और उसमें ये इससे एक नली निकलती है और जो लीवर से आती है बाइल डक्ट, दोनों मिलती हैं। वो फिर जाकर के डिओडेनम नामक जो छोटी मतलब आंत का जो हिस्सा होता है पेट के तुरंत बाद वहाँ पे खुलती हैं। तो एक ऐसे इसमें जो है गुच्छे गुच्छे हैं, उनका समूह है, वहाँ रस बनता है, वो एक नली के द्वारा होते हुए जो है फिर लीवर की जो नली आती है बाइल डक्ट, उसके साथ मिल करके ये डिओडेनम में खुल जाती है। तो एक सामान्य व्यक्ति को ऐसे ही समझा जाता है, एक एक ग्रंथि है।
जी सर, अगर इस अंग के महत्व की बात करें तो ये अंग हमारे लिए कितना महत्वपूर्ण होता है, क्योंकि सामान्यतः हम अग्नाशय के बारे में कुछ जानते नहीं हैं, तो इसके महत्व को अगर आप समझा दें।
ये देखिए, पाचन तंत्र से संबंधित जहाँ तक आप है कि इसमें सारे जितने भी महत्वपूर्ण पाचक हमारे एंजाइम होते हैं, पाचक रस है ना, सब ज़्यादातर जो है हमारे इसी से निकलते हैं, पैंक्रियाज से ही निकलते हैं। तो ये तो हमारा सबसे मूलभूत और सबसे आवश्यक अंग है। और इसके साथ साथ में जो हमारा ये पैंक्रियाज है, ये पाचक एंजाइम बनाने के अलावा जो हमारा शुगर की मात्रा है इसको भी कंट्रोल करता है। तो उसमें से हार्मोन भी निकलते हैं एंजाइम के साथ साथ।
जी।
तो इसका तो बहुत महत्वपूर्ण योगदान है। और आने वाली हमारी जो पीढ़ी है ये बहुत ज़्यादा इसमें से डायबिटिक निकल के आ रहे हैं, जो हमारी भी पीढ़ी है, युवा पीढ़ी।
जी।
और अब तो इसी वजह से जो है इसका और भी महत्व बढ़ जाता है, क्योंकि जो इंसुलिन नामक पदार्थ जो सिक्रीट होता है, बनता है, वो भी इसी में बनता है। तो इसका महत्व तो दुगना हो गया, हमारे पाचक के उसमें है ही है, और जो है शुगर को कंट्रोल करने के लिए, तो शुगर को पचाने में भी यही काम करता है, शुगर को बॉडी में रेगुलेट करने में भी इसी का रोल है। तो इसको ये तो बहुत ही महत्वपूर्ण अंग है हमारा।
डॉक्टर के अनुसार अग्नाशय एक प्रकार की ग्रंथि हुई जो पाचक रसों निर्माण करा, लेकिन हम एक अंग के रूप में जान सकनो, यानी कि अग्नाशय के हम एक अंग ला कह सकनो और एक ग्रंथि ला कह सकनो। और जहाँ तक डॉक्टर साहब बात का एक महत्व, अगर अग्नाशय हमारे शरीर में न होला तो हमारे शरीर में भोजन ठीक प्रकार न पच सका, किलेकि भोजन हमारे अग्नाशय में जाबेर नूना नूना टुकड़ों में बैठ जो जहाँ वो एक लुगधिक निर्माण करो और यही लुगधी के अघिल का जन्म में सहायता प्राप्त हुई, क्योंकि अगर खनिज अलग अलग टुकड़ों में होला तो सही प्रकार नहीं पहुंच सका, या बॉल जैसे बन जाला तो वो जल्दी पहुंच जाओ। ये अंग हमारे लिए तो महत्वपूर्ण हो, लेकिन फिर हम अनजान रहनो, फिर हमको मालूम न हो कि अग्नाशय, आहार नाल ये छ क्या। और अगर इन बारे में हम कुछ मालूम न छन तो हमके इनु बटी जुड़ी हुई दिक्कतों बारे में तो बिल्कुल मालूम न हो, क्योंकि कोई चीज अगर हमारे लिए महत्वपूर्ण है तो वो बटी जुड़ी हुई कुछ दिक्कतें ले होने, उन दिक्कतों के लिए जानने का प्रयास हम अघिल का करूल। और साथ साथ यह जानूल कि अगर अग्नाशय बटी कोई दिक्कत हमको हो जो तो वे लीजिए हमके क्या कुछ उपाय करन चाहिए। तो इन सब बातों के जानना लीजिए कि ने पुनः चली जो डॉक्टर गोविंद पंगड़िया जी के पास।
यदि हम जो है खाना बहुत हमारा मसालेदार होगा और बहुत ज़्यादा अम्लीय होगा तो ये जो है इसको, और हम बहुत ज़्यादा मात्रा में खाना खाएंगे तो इसमें जो ये है इसको, इसकी जो एक सामान्य कार्य करने की प्रणाली होती है वो बिगड़ जाती है। तो इससे इसमें जो है, या इसमें फिर इन्फेक्शन भी हो सकता है, तो इसमें सूजन आ सकती है यदि हम गंदा खाना आना खाएंगे किसी तरह से ना, तो इसमें इसको ज़्यादा जो है गरिष्ठ भोजन भी इसके लिए अच्छा नहीं है और गंदा खाना खाएंगे वो भी इसके लिए अच्छा नहीं।
जी।
लेकिन जो सबसे बड़ा दुश्मन हमारे इसके लिए होता है वो फिर आकर के शराब।
जी।
तो जो शराब का सेवन हमारे पहाड़ी क्षेत्रों में बहुत ज़्यादा होता है, तो ये एक्यूट पैंक्रियाटाइटिस से लेके मतलब क्रॉनिक पैंक्रियाटाइटिस ज़्यादा करता है, क्रॉनिक वाली ज़्यादा होती है। और कभी कभी इसमें जो है स्यूडोसिस्ट बन जाता है, तो उसमें तो फिर व्यक्ति की जो है जान बचाना मुश्किल हो जाता है। तो शराब इसका सबसे बड़ा दुश्मन है। तो हमको इसके साथ साथ जो तंबाकू का सेवन है, इसकी वजह से भी जो इसकी जो नली है वो बंद होने का डर होता है। और इसके अलावा कैंसर में भी होते हैं, पैंक्रियाज के हेड का कैंसर है वो बुढ़ापे में या उम्र ज़्यादा होने में वहाँ होने की संभावना ज़्यादा होती है। तो मुख्यतया जो है इसको बचाने के लिए हमको यह है कि प्रकृति में ज़्यादातर हम अपने को यदि प्राकृतिक हिसाब से रहेंगे तो पैंक्रियाज बहुत सुरक्षित हिसाब से रहता है।
जी।
तो उसमें कभी कभी संक्रमण हो सकता है तो उसका दवाइयों के द्वारा इलाज हो जाता है। लेकिन उसमें जो है व्यसन करेगा, तंबाकू खाएगा और सबसे ज़्यादा यदि शराब का सेवन नियमित रूप से करता है तो उसको क्रॉनिक पैंक्रियाटाइटिस होकर के उसका पैंक्रियाज बिल्कुल ख़राब हो जाएगा और वो जो है डायबिटिक भी हो जाएगा, शुगर का मरीज भी हो जाएगा। और कभी कभी जो है स्यूडोसिस्ट बन गया तो शॉक में जाकर के उसकी ज़िंदगी को खतरा हो जाता है। तो ये जो है शराब इसके लिए बहुत हानिकारक है,
सर, इससे जुड़ी दिक्कतें महिला या पुरुष में से किसको सबसे ज़्यादा सामने आती हैं?
क्योंकि पुरुष जो है ज़्यादा शराब का सेवन करते हैं इसलिए पुरुषों में इसकी संभावना ज़्यादा होती है।
जी।
तो महिलाओं में तो वैसे हमारे यहाँ तो इसका वो कम है, शराब का सेवन कम करते हैं, तो इसलिए महिलाओं में इसकी ये वाली समस्या कम है। लेकिन महिलाओं में जो है और तरह से इन्फेक्शन अगर होने से जो है पैंक्रियाज में समस्या आ सकती है, लेकिन ज़्यादा पुरुष प्रधान है क्योंकि हमारे यहाँ पुरुष ज़्यादा इसका शराब का सेवन करते हैं ना।
जी सर, इस अग्नाशय को सुरक्षित रखने के लिए और इससे जुड़ी कोई दिक्कत ना हो तो इसके लिए हमें क्या उपाय करने चाहिए और क्या हम आहार में भी कुछ सावधानी बरत सकते हैं?
हाँ, बस कम आहार बार बार लें और सुपाच्य आहार लें। उसमें हमारे जो आहार के लिए जो आवश्यक सारे तत्व हैं, प्रोटीन, वसा, कार्बोहाइड्रेट, विटामिन, ये सब लें और खाना समय से खाएं, अंतराल के साथ कम खाना और पर्याप्त मात्रा में हम जो है पानी का प्रयोग करें।
जी।
और सबसे बड़ी बात है कि जो व्यसन है, व्यसनों से दूर रहें।
जी।
व्यसन में मुख्यतया शराब का सेवन बिल्कुल नहीं करना है, तंबाकू का सेवन बिल्कुल नहीं करना है।
डॉक्टर साहब के अनुसार अग्नाशय बटी जुड़ी हुई दिक्कतें सबसे ज्यादा रहने पुरुषों में, किले कि हमारे घर में जो पुरुष होने वही सबसे ज्यादा धूम्रपान, शराब और तंबाकू सेवन करने, और ये तीनों चीजें हमारे अग्नाशय क्या हमारे हर अंग के लिए हानिकारक होने। तो यसमें यह जरूरी छ कि हम इन सबों बटिक दूर रहो या प्रयास करो कि हमारे परिवार में कोई ला सदस्य इन्हें संपर्क में न हो, इन्हें इस्तेमाल न करो। और एक साथ साथ डॉक्टर साहब ने कहा कि जब हम दूषित खनिनक इस्तेमाल करनु तबले हमारे अग्नाशय में कुछ खराबी आ जाए। तो अब क्या करन से थोड़ा सा हम ध्यान दिन कि जो हम भोजन बनौनी या फिर जो भोजना लीजिए जो सब्जी इस्तेमाल करनी हो वो साफ सुथरी और धुई हुई हो। और अगिल के जो मैं बात करनी हो खास तौर पर हमारे दिद बेणिया लीजिए छ, क्योंकि अक्सर हमें दिद बेणियाई बास और ठंडू भोजनक इस्तेमाल करने। ठंडू और बास भोजन करबे क्या हूँ हमारे शरीर में पाचक रस बहुत ज़्यादा बनने, और अगर शरीर में पाचक रस ज़्यादा बन जो उला हमारे शरीर जी हानिकारक होने और हमगे फिर एसिडिटी यानी गैस और अपच, खट्टी डकार इस तरह की दिक्कतें सामने होने। खनीन खवा और मौज करा, लेकिन अपन स्वास्थ्य के लिए ध्यान दिया, हमेशा गर्म और ताज़ा भोजन इस्तेमाल करा। आज लीजिए बस इतुके आपो दगड़ में फिर से करूँ मुलाकात अपन शरीर एक महत्वपूर्ण अंग बटी जुड़ी हुई सब जानकारी के लिए, लेकिन तब तक मगे दिया इजाजत। नमस्कार।